IMAGE FORMATION के प्रोसेस को एक बेसिक लेवल पे प्लेन mirrors में कर लेने के बाद अब हम इसी प्रोसेस को करेंगे एक लेवल ऊपर, और अब IMAGE FORMATION होगा spherical mirrors में, यानी कि कनकेव और कन्वेक्स mirrors में। इस प्रोसेस में हम एंट्री करें इससे पहले कुछ डिटेल्स जानना ज़रूरी है। ऑब्जेक्ट की किसी भी पोजीशन के लिए जब हम IMAGE FORMATION करते हैं तो वहाँ पे हमेशा शुरू में ये वाला डायग्राम इस्तेमाल होता है। इसमें आती टर्म्स को सीख लो। एग्जाम्पल के तौर पे CONCAVE MIRROR लें तो हम ये जानते हैं कि ये मिरर एक पूरे स्फेयर का छोटा सा पार्ट होता है। इसी स्फेयर का जो सेंटर होता है उसको एक नाम दे दिया जाता है, उसको कहा जाता है सेंटर ऑफ कर्वेचर, और शॉर्ट में इसको डिनोट करते हैं पहले लेटर से, सी से। इसके बाद दूसरी मार्किंग आ जाती है उस पॉइंट की जो हमारे मिरर का सेंटर है, यानी कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस का सेंटर है। नाम इसको दिया गया है पोल और शॉर्ट में लेटर पी। इसके बाद तीसरी लेबलिंग आ जाती है इस लाइन की जो पी और सी पॉइंट को ज्वाइन करके बनती है। नाम है प्रिंसिपल एक्सिस। पर्पस इसका ये होता है कि यही वो लाइन है जिसके ऊपर ऑब्जेक्ट प्लेस होता है। चौथी और आखिरी इंटरेस्टिंग लेबलिंग है, ये आती है इस पॉइंट की, नाम है फोकस या फिर प्रिंसिपल फोकस और शॉर्ट में एफ। पॉइंट ये है mid point of the points P and C. इसके पर्पस की बात करेंगे अगले सेक्शन में। ये हो जाती है इस डायग्राम से रिलेटेड सारी vocabulary. इसके बाद आते हैं कुछ ऐसे रास्ते, ऐसे पाथ्स जो रेज लेती हैं spherical mirrors के केस में। इनकी मदद से IMAGE FORMATION का प्रोसेस बहुत आसान हो जाता है। और शुरू करेंगे बात इस डायग्राम से जो हमने पिछले पार्ट में अभी-अभी सीखा है। तो अब जो हम अलग-अलग रास्ते देखेंगे रेस के, उसमें से हम तीन में से कोई भी दो रास्ते इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला पाथ होता है जब रे जारी होती है parallel to the principal axis. Principal axis की जो लाइन है उससे पैरेलल जारी होती है। अब जब ये रे टकराएगी मिरर पे तो इस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पे नॉर्मल कहाँ से पास होगा? सर्कल के केस में अगर आप जानते हो तो सरकमफेरेंस के किसी भी पॉइंट पे जब हम नॉर्मल ड्रॉ करते हैं तो वो सेंटर से पास होती है, यानी कि यहाँ पे नॉर्मल होगी ये वाली लाइन। और अब लॉ ऑफ reflection के हिसाब से जो हमने पहले सीखा है, angle of incidence is equal to angle of reflection, अब हम यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे निकाल सकते हैं। रिफ्लेक्टेड रे ये हमेशा पास होती है थ्रू द फोकस, यानी कि जब भी CONCAVE MIRROR में incident ray parallel to principal axis आएगी तो रिफ्लेक्टेड रे हमेशा फोकस से पास करेगी। दूसरा केस अब पहले वाले केस से बिल्कुल ऑपोजिट होता है। अगर कोई इंसिडेंट रे फोकस से पास करती हुई जा रही है तो मिरर को टकराने के बाद वो कहाँ जाएगी, गैस भी कर सकते हैं आप। वो रे जाती है parallel to the principal axis, यानी कि पूरी तरह से पिछले केस का ऑपोजिट हो गया ये वाला। तीसरा केस तो सबसे आसान है, इसमें इंसिडेंट रे जाती है सी पॉइंट से, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से। अब यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रे क्या होगी बता सकते हो। एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है, जीरो। एंगल ऑफ reflection भी कितना होगा, जीरो, यानी कि रिफ्लेक्टेड रे इसी रास्ते पे वापस आ जाएगी।
ये हो जाती है बात रे के अलग अलग रास्तों की। अब हम IMAGE FORMATION करने के लिए रेडी हैं। अब हम देखेंगे कि ऑब्जेक्ट की अलग अलग पोजीशंस के लिए इमेज किस तरह से फॉर्म होती है और बात पहले करेंगे CONCAVE mirrors की। शुरू में सबसे पहले ये वाला डायग्राम ड्रॉ कर लो और ऑब्जेक्ट की पहली पोजीशन है बिहाइंड सी। ऑब्जेक्ट को प्लेस करते हैं प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर और ड्राइंग यहाँ पे सिंपल हो इसके लिए कैंडल की जगह एरो ड्रॉ कर सकते हैं। अब इस ऑब्जेक्ट ए बी में पहले बनाएंगे बी पॉइंट की इमेज। तो अभी जो हमने रे पाथ्स देखे थे उसमें से पहले दो इस्तेमाल करेंगे। एक रे ले जाओ पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, तो reflection के बाद कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से, और दूसरी रे पास कर दो फोकस से, तो reflection के बाद वो जाएगी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। और अब जिस पॉइंट पे दोनों रेज मीट करती हैं यही है बी पॉइंट की इमेज, नाम रख दो बी डैश। और इसके बाद अगर आप पूछें कि ऑब्जेक्ट पे जो पॉइंट ए है उसकी इमेज कहाँ बनेगी, बी डैश पॉइंट से ड्रॉप हुआ परपेंडिकुलर जहाँ पे प्रिंसिपल एक्सिस को मीट करता है वही है A dash. Points A dash और बी डैश को ज्वाइन कर लें तो पूरी इमेज बन जाती है। अब इमेज तो हमने बना ली, अब देखते हैं इमेज की डिटेल्स। सबसे पहले पोजीशन देखें इमेज की, तो वो है एफ और सी के बीच में। ऐसा हमेशा होता है कि जब भी ऑब्जेक्ट सी से पीछे होता है तो इमेज हमेशा एफ और सी के बीच में ही बनती है। इसके बाद दूसरी डिटेल इमेज के साइज़ को देखें तो इमेज का साइज़ अगर ऑब्जेक्ट से कंपेयर करें तो वो छोटा है, तो इसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है डिमिनिश्ड। फिर आखिरी डिटेल नेचर की बात करें तो हम जैसा कि पिछले एपिसोड में सीख चुके हैं, क्योंकि बी पॉइंट की इमेज फॉर्म होते वक्त एक्चुअली रिफ्लेक्टेड रेज मीट करती हैं एक पॉइंट पे, तो इमेज हो जाती है रियल। और दूसरी तरफ सीधे और उल्टे की बात करें तो इमेज यहाँ पे उल्टी बनी है, तो इसको हम कह देते हैं इन्वर्टेड। ये हो जाता है ऑब्जेक्ट की इस पर्टिकुलर पोजीशन के लिए IMAGE FORMATION का प्रोसेस कंप्लीट। इसके बाद अगर हम ऑब्जेक्ट को आगे मूव करते हुए पॉइंट सी पे ले जाएं तो इमेज कैसी फॉर्म होगी, बिल्कुल पहले की तरह करेंगे। अब पहला रे का रास्ता हो जाएगा ये वाला और दूसरा रे का रास्ता हो जाएगा ये वाला, तो ये हो जाएगी बी पॉइंट की इमेज। और फिर ऑब्जेक्ट की पूरी इमेज हो जाएगी ये। इमेज की डिटेल्स देखें तो पोजीशन क्या है, image is formed at C. फिर साइज़ की बात करें तो इमेज का साइज़ बिल्कुल ऑब्जेक्ट के साइज़ जितना ही है। और फिर नेचर देखें तो इस बार भी बिल्कुल पिछली बार की तरह इमेज का नेचर है रियल एंड इन्वर्टेड। ये हो गया दूसरा केस जब ऑब्जेक्ट सी पे था। अब एक केस और देखेंगे यहाँ पे जब ऑब्जेक्ट होता है एफ और सी पॉइंट के बीच में। बिल्कुल पिछली बार वाले ही रे पाथ्स इस्तेमाल होंगे इस बार भी और इमेज बन जाएगी ये। अब इस बार अगर हम इमेज की डिटेल्स देखें तो पोजीशन है बिहाइंड सी और साइज इस बार इमेज का हो गया है ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ा और नेचर बिल्कुल पहले के जैसे ही है, रियल एंड इन्वर्टेड। अब यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही है। अगर आप इन पिछले तीनों केसेस को कंपेयर करें, इन तीन केसेस में हम ये कह सकते हैं कि जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मिरर के पास आता है वैसे वैसे उसकी इमेज का साइज धीरे धीरे बढ़ता ही रहता है।
ऑल्सो इन तीनों केसेस का अपना कोई ऐसा रियल एप्लीकेशन नहीं है, पर इसके बाद अब जो दो आने वाले केसेस हैं उन दोनों का ही अपना अपना एक एक इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है। पहला केस यहाँ पे है जब ऑब्जेक्ट होता है वेरी वेरी फार या फिर एट इन्फिनिटी, यानी कि मिरर से बहुत ज़्यादा दूर है ऑब्जेक्ट। आप अगर सोच के देखें तो इस पर्टिकुलर केस को कॉपी पे शो करा ही नहीं जा सकता है, क्योंकि ऑब्जेक्ट बहुत ही ज़्यादा दूर होता है मिरर से। तो इसको अगर यहाँ पे समझना हो कि क्या हो रहा है तो ऑब्जेक्ट को हम कुछ इस प्रकार से रखते हैं। और यहाँ पे ये छोटी सी डिटेल ध्यान रखना, इस ऑब्जेक्ट के जो दो एंड पॉइंट्स हैं उन दोनों ही पॉइंट से एक एक रे निकालो जो पैरेलल जाती है प्रिंसिपल एक्सिस से, और reflection के बाद वो कहाँ से पास हो जाएगी, फोकस से, यानी कि इसमें इमेज बनती है एट द फोकस. और इमेज का साइज यहाँ पे जैसा कि हम देख सकते हैं बहुत ही छोटा है, पॉइंट साइज्ड है। तो अगर इस इमेज के नेचर की बात करें तो रियल तो है ये, लेकिन इन्वर्टेड तो इसको हम क्या ही बोलेंगे, क्योंकि पॉइंट है तो ना सीधा होगा ना उल्टा होगा। इस केस के अगर हम एप्लीकेशन को देखें और यहाँ पे हम CONCAVE mirror को टिल्ट कर दें सन की तरफ, यानी कि ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमारा हो गया sun which is placed very very far और एट इन्फिनिटी। तो इस केस में आप सोच सकते हैं कि सन की जितनी भी रेज आएंगी वो पैरेलल फॉल करेंगी इस CONCAVE mirror पे, और अब वो सारी की सारी रेज उनकी एनर्जी फोकस हो जाएगी पॉइंट एफ पे। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इस पूरी एनर्जी को यूटिलाइज करा जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम यहाँ पे एफ पॉइंट पे कोई एक कुकिंग यूटेंसिल रख लें तो उसमें हम कुकिंग कर सकते हैं कुछ इस प्रकार से। इसका एक ज़्यादा बेहतर यूज़ ये है कि अगर हम इस सारी एनर्जी को किसी जगह डायरेक्ट कर सकें और एक एरिया में हम बहुत सारे CONCAVE mirrors इस तरह से लगाएं और सूरज की ज़्यादा से ज़्यादा रोशनी को कैप्चर कर सकें, तो इसका एक बेहतर इस्तेमाल हो सकता है। फिर इस केस के बाद इससे एक बिल्कुल ऑपोजिट केस है, जब ऑब्जेक्ट प्लेस्ड होता है एट फोकस। तो इस केस में क्या होगा, अब यहाँ पे क्योंकि ऑब्जेक्ट फोकस पे है तो रेज हम कैसी डायरेक्ट करेंगे, दो रेज यहाँ पे फोकस से निकाल सकते हो जो हिट करेंगी मिरर को, और रिफ्लेक्टेड रे कहाँ जाएगी, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। यानी कि जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होगा तो इमेज कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे, और उसका साइज क्या हो जाएगा, हाईली एनलार्ज्ड, बहुत ही बड़ी हो जाएगी वो ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन। पिछले वाले केस का बिल्कुल ऑपोजिट है ये। अब इस केस का एप्लीकेशन देखते हैं। मान लो ऑब्जेक्ट के रूप में अगर हम फोकस पे रख दें एक बल्ब, तो उससे निकलती हुई जितनी भी लाइट मिरर पे पड़ेगी वो reflection के बाद कैसे जाएगी, वो जाएगी एक पैरेलल बीम में। अब आपकी डेली लाइफ में आपने कई सारे ऐसे ऑब्जेक्ट्स देख रखे हैं जिसमें ये वाला सिस्टम इस्तेमाल होता है, जैसे कि टॉर्च में ये वाला सिस्टम इस्तेमाल होता है, या फिर गाड़ियों की जितनी भी हेडलाइट्स होती हैं उसके अंदर ये वाला सिस्टम इस्तेमाल होता है, या फिर जो सर्च लाइट होती है जो मिलिट्री लेवल पे इस्तेमाल होती है उसमें भी यही वाला सिस्टम इस्तेमाल होता है। करा इसको सिंपली ऐसे जाता है कि इस पूरे सेटअप को रख दिया जाता है ग्लास एनक्लोजर में, तो लाइट जब टकरा के निकलती है तो ग्लास के थ्रू वहाँ पे बेसिकली वो सारी लाइट बाहर चली जाती है। वो ग्लास वहाँ पे एक प्रोटेक्टिव शील्ड की तरह काम करता है, अंदर का जितना भी मिरर और बल्ब का सेटअप है उसको बाहर के एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करने के लिए।
इसके बाद लास्ट केस पे चलें तो अब ऑब्जेक्ट थोड़ा सा और आगे खिसक के आ जाता है F और P के बीच में। पहली रे यहाँ पे चली जाएगी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस और दूसरी रे अब हम फोकस पे पास नहीं कर सकते क्योंकि ऑब्जेक्ट फोकस से आगे है। तो इस रे को हम इंसिडेंट करेंगे नॉर्मली ऑन द मिरर, यानी कि एट जीरो डिग्री। तो रिफ्लेक्शन के बाद ये पास कर जाएगी C पॉइंट से। इन दोनों रिफ्लेक्टेड रेस को अगर हम आगे ले जाएं तो ये दोनों एक्चुअली मीट नहीं करती हैं, यानी कि अब हमें इनको पीछे ले जाके देखना होगा कि ये कहाँ से आती हुई दिखाई दे रही है, where do these appear to come from. ये बी डैश पॉइंट ही है हमारी इमेज। ये अभी तक के सारे केसेस में पहला ऐसा केस है जिसमें इमेज बनती है बिहाइंड द मिरर, और साइज यहाँ पे जैसा कि हम देख सकते हैं इज एनलार्ज्ड, बड़ी हो गई है इमेज। फिर नेचर की बात करें तो क्योंकि यहाँ पे रिफ्लेक्टेड रेस एक्चुअली मीट नहीं करती हैं तो इसलिए इमेज है वर्चुअल, और इमेज ये उल्टी नहीं है बल्कि सीधी खड़ी है, तो इसके लिए वर्ड होता है इरेक्ट। एप्लीकेशन अगर हम देखें इस केस का तो हमारी लाइफ में कौन सा ऐसा एरिया है जहाँ पे हम चाहते हैं कि इमेज जो है वो ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ी हो। अभी तक के एपिसोड्स अगर आपने देखे हैं तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा ये इस्तेमाल होता है डेंटिस्ट मिरर के केस में या फिर शेविंग और ब्यूटिफिकेशन मिरर के केस में। इसी के साथ CONCAVE mirrors के सारे IMAGE FORMATION के केसेस हो जाते हैं complete. Well done to you. इस नेक्स्ट एपिसोड में हम बात करते हैं कन्वेक्स mirrors में होते IMAGE FORMATION के केसेस की। सिर्फ दो ही केसेस आते हैं उसमें, उसको भी चेकआउट करिए।